स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। नवाचार के लिए महामारी संबंधी तैयारी गठबंधन कब शुरू किया गया था? ए वर्ष 2011, बी वर्ष 2015, सी वर्ष 2017, डी वर्ष 2019। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी वर्ष 2017। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में स्वास्थ्य अनुसंधान के लिए एशिया की पहली प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र में स्थापित की गई। यह महामारी तैयारी नवाचार गठबंधन के हिस्से के रूप में फरीदाबाद में ट्रांसलेशन स्वास्थ्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान के अधीन है। महामारी संबंधी तैयारी के नवाचारों का गठबंधन भविष्य में महामारियों को रोकने के लिए टीके विकसित करने हेतु वर्ष 2017 में शुरू की गई एक वैश्विक साझेदारी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। हाल ही में पारधी आदिवासी समुदाय ने मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में हिरासत में मौत के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया? A Guna, B Bhopal, C Morena, D Sehore. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए गुना। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में मध्य प्रदेश के गुना जिले में पारधी आदिवासी समुदाय ने एक आदिवासी व्यक्ति की पुलिस हिरासत में कथित मौत के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। हिरासत में मौत वह है जो किसी व्यक्ति की कानून प्रवर्तन अधिकारियों की हिरासत में या सुधारात्मक सुविधा में होने पर होती है। यह विभिन्न कारणों से हो सकती है, जैसे अत्यधिक बल का प्रयोग, उपेक्षा या अधिकारियों द्वारा दुर्व्यवहार। भारतीय विधि आयोग के अनुसार गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति के विरुद्ध किसी लोक सेवक द्वारा किया गया अपराध हिरासत में हिंसा के समान है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नई शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है? A Uttar Pradesh, B Maharashtra, C Bihar, D Madhya Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी मध्य प्रदेश। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मध्य प्रदेश नई शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। ये कॉलेज राज्य सरकार द्वारा नई शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप पाठ्यक्रम प्रदान करने के लिए शुरू किए गए हैं। एनईपी को केवल डिग्री प्रदान करने के बजाय युवाओं के समग्र विकास पर ध्यान केंद्रित करने के लिए पेश किया गया था। इसमें अकादमिक विषयों और जीवन कौशल दोनों को पढ़ाना शामिल है। अगला प्रश्न है, सुंदर ठुंगा ग्लेशियर उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? A Almora, B Bageshwar, C Chamoli, D Pauri Garhwal. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी बागेश्वर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में स्वयंभू बाबा योगी चैतन्य आकाश ने उत्तराखंड के सुंदर ढोंगा ग्लेशियर पर 5000 मीटर की ऊंचाई पर एक अनधिकृत मंदिर का निर्माण किया। स्थानीय ग्रामीणों द्वारा अतिक्रमण पर रोष व्यक्त किए जाने के बाद राजस्व, वन और पुलिस विभाग की संयुक्त टीम जांच करेगी। सुंदर ढूंगा ग्लेशियर उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में स्थित है। यह स्थान पारिस्थितिक दृष्टि से संवेदनशील है, जहां तीर्थयात्रियों और स्थानीय लोगों के लिए एक पवित्र कुंड है। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कहाँ है? A Switzerland, B France, C United Kingdom, D Australia. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए स्विट्जरलैंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी रिपोर्ट्स, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट, वैश्विक लैंगिक अंतर रिपोर्ट, यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट, वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा कहाँ किया गया? A Gwalior, B Indore, C Jabalpur, D Mandsaur. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी इंदौर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। केंद्रीय गृह मंत्री ने इंदौर से मध्य प्रदेश के सभी पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया। राज्य सरकार द्वारा नई शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप पाठ्यक्रम प्रदान करने के लिए शुरू किए गए इन कॉलेजों का उद्देश्य शिक्षा को रोजगारोन्मुखी बनाना है। ये कॉलेज वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक मजबूत शैक्षणिक नींव स्थापित करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आदिवासी समुदाय ने एक नए राज्य के निर्माण की मांग की है? A Gond, B Bhil, C Santhal, D Munda. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी भील। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में राजस्थान के आदिवासी समुदाय ने भील प्रदेश नामक एक नए राज्य के निर्माण की मांग की है। आदिवासी समाज राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश के उनचास जिलों को मिलाकर एक नए राज्य के निर्माण की मांग कर रहा है। इसके अतिरिक्त राजस्थान के पूर्व तैंतीस जिलों में से बारह जिलों को नए राज्य में शामिल करने का अनुरोध किया गया है। भील सबसे बड़े जनजातीय समूहों में से एक है, जो छत्तीसगढ़, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में रहते हैं। यह नाम बिल्लू शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है धनुष। भील लोग उत्कृष्ट तीरंदाज माने जाते हैं तथा उन्हें स्थानीय भूगोल का भी गहरा ज्ञान है। परंपरागत रूप से गुरिल्ला युद्ध में माहिर आज उनमें से ज्यादातर किसान और खेतिहर मजदूर हैं। वे कुशल मूर्तिकार भी हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यक शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता देने के लिए विशेष शिविर आयोजित करने जा रही है? A Rajasthan, B Bihar, C Paschim Bengal, D Punjab. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए राजस्थान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राजस्थान सरकार अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यक शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता देने के लिए विशेष शिविर आयोजित करने जा रही है। अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यक शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता देने के लिए नियम तथा प्रक्रियाएं सरल कर दी गई हैं। अब जिला कलेक्टरों को नागरिकता प्रमाण पत्र जारी करने का अधिकार दिया गया है। सूत्रों के अनुसार वर्ष 2016 से 2024 तक राज्य में दो लोगों को नागरिकता प्रदान की गई है। वर्तमान में कुल पंद्रह आवेदन लंबित हैं। इनमें से 300 मामलों में आसूचना ब्यूरो की रिपोर्ट की प्रतीक्षा है। अगला प्रश्न है, हरेला त्यौहार निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? A Uttar Pradesh, B Rajasthan, C Uttarakhand, D Madhya Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी उत्तराखंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हरेला एक हिंदू त्यौहार है जो उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों, विशेषकर कुमाऊं क्षेत्र में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। हिंदू चंद्र सौर कैलेंडर के अनुसार हरेला श्रावण मास के पहले दिन पड़ता है, जो मानसून के मौसम की शुरुआत और नई फसलों की बुआई का प्रतीक है। यह राज्य की कृषि के लिए एक महत्वपूर्ण समय है क्योंकि यह हरेला का प्रतीक है, जो कुमाऊनी शब्द हरियाला से लिया गया है, जिसका अर्थ है हरियाली का दिन। ऐसा माना जाता है कि उसकी उत्पत्ति कुमाऊं क्षेत्र से हुई थी। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। न्यायमूर्ति सुजीत नारायण प्रसाद को किस उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? A Jharkhand, B Chhattisgarh, C Uttar Pradesh, D Tamil Nadu. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।